तो दोस्त अपने computer system को time to time password को change करते रहना चाहिए ताकि कोई हमारे पर attack ना कर सके तो दोस्त आज हम Linux में दो method के बारे में बात करेंगे जिसका मदर से आप password को change कर सकते हैं तो दोस्त पहला method है अपने terminal को open करेंगे Linux का और वहां पर command लगाएंगे 5wd इंटर करेंगे अब यहां से पूछेगे current password पूछ रहा है तो current password जो आपका हो उसको डाल दीजिए मेरे case में kali है यहां पर दीखेगा नहीं लेकिन type कर देंगे और फिर इंटर करेंगे उसके बाद पूछेगा new password क्या है तो new password आपको जो देना है दे दिए दे दीजिए और password जो भी रखिए maximum 8 character से अपर digit का होना चाहिए और उसमें alphabet, numerical and symbol इन सबका mixer होना चाहिए तभी वो password जो है strong माना जाता है अब password ऐसा रखना चाहिए जो खुद को भी जल्दी याद ना हो उसको कहीं पर leak कर रख दो diary या पर किसी notebook में तो यहाँ पर new password इंटर कर देंगे फिर इंटर कर देंगे अब उसके पासवार्ट जो है वही इंटर करिए जो आपने अभी इंटर किया फिर इंटर कर देंगे तो दोस्तों successfully हमारा password चेंज होगा है यह हो गया पहला method और दूसरा method बारे में बात करें आपको देंगे अब यहाँ पर पूछे कि क्या है और उसके बाद new password इसके बाद confirmation password कर देंगे फिर ok कर देंगे आपका password चेंज हो जाएगा तो दोस्तों यह है दो method जो जिसके method पर आप password को चेंज कर सकते हैं काली linux या फिक करनल OS में